ये सीधा सा मतलब था कि अगर पत्थर पर एक कट लगाने के बाद कोई टॉप ग्रेड जेट दिखता है तो दूसरा कट लगाने पर उसमें एक साधारन पत्थर का टुकड़ा भी निकल सकता था वहां मौझूद लोगों ने उस पत्थर की कीमत 80 लाक रुपए तक पहुँचा दी थी 30 लाक से 80 लाक ये एक प्रॉफिटेबल डील थी लेकिन विपिन को इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता था कि इसकी कीमत कितनी थी या फिर वह कोई ग्लास टाइप इंपीरियल जेट था या नहीं विपिन ने सहज भाव से कहा सौरी मैं इसे नहीं बेचने वाला उसकी इस बात को सुनकर सभी लोग निराश हो गए को शांत करने के लिए एक गहरी सांस ली और फिर चटान के उस टुकड़े की बाहरी परत को हटाने के लिए मशीनरी का इस्तेमाल किया कुछ देर बाद चटान का भर टुकड़ा एक पत्थर कम और गहरे हरे रंग का चमकता हुआ एमरल्ड ज्यादा लगने लगा सीलिंग लाइट्स के नीचे वह म्यूजियम में रखी किसी नायाब चीज से कम नहीं लग रहा था मास्टर पीस ये एक मास्टर पीस है ये बहुत सुन्दर है इसकी सुन्दरता आलोकिक है इस बच्चे ने जैकपॉट मारा है इतने बड़े टुकड़े की आसानी से तीस या चालीस करोड की कीमत मिल जाएगी हर कोई जेड के उस टुकड़े की सुन्दरता को देखकर चारों और जमा हो गया और उत्साह में चिलाने लगे विपिन को एक अलग सम्मान की नजरों से देखा जाने लगा वह लड़की भी वहां स्तब्ध खड़ी थी उसके लिए यह द्रिश्य मानो एक स्वपन था कुछ समय बाद उसने विपिन की ओर देखा लेकिन इस बार उसकी नजरों में सम्मान था वह चार साल से जेड के व्यापार में थी लेकिन उसने कभी इतना भाग्यशाली व्यक्ती नहीं देखा था उसकी पहली प्रतिक्रिया विपिन से यह पूछने की थी कि क्या वह इंपीरियल जेड बेचना चाहता है लेकिन जैसे ही शब्द उसकी जीब के सिरे तक पहुँचे उसे एहसास हुआ कि स्टोर इसे खरीदने का खर्चा नहीं उठा सकता था विपिन बहुत खुश था कि उसने इतना सुंदर जेड देखा उसने सोचा मैं इस मास्टर पीस से तावीज नहीं बना सकता ये बहुत बरबादी होगी मुझे इसका उप्योग आभूशनों के लिए करना चाहिए हाँ मैं अहाना के लिए एक नेकलेस बना सकता हूँ फिर वह उल्जन में पढ़ गया चटान के उस टुकड़े को खरीदने के बाद उसका पैसा लगभग खत्म हो गया था लेकिन उसे तावीज बनाने के लिए और जेड की जरूरत थी उम क्या मैं चारों और देख सकता हूँ मुझे कुछ और पत्थर खरीदने है उसने सिर्ख हो जाते हुए अजीब तरीके से पूछा क्यों नहीं आपको जो पसंद हो आप उसे चुन सकते हैं पहले तो लड़की दंग रह गई फिर उसने तुरंत जवाब दिया ठीक है विपिन ने एक बार फिर दुकान का चक्कर लगाया दुकान के अन्य पत्थरों में उर्जा की मात्रा अधिक नहीं थी लेकिन उसने फिर भी पांच बड़े पत्थर उठाए जिनकी कीमत 40 से 50 हजार रुपे के बीच थी फिर उसने उन्हें कटवाया उनमें से दो पत्थर बर्फ की तरह पारदर्शी थे तीसरा पत्थर भी बर्फ की तरह था लेकिन उसमें कुछ अशुधियां थी चौथा एक दुरलब लाल जेड था और आखरी पांचवां पत्थर पूरी तरह से हरा था लेकिन बर्फ की तरह दिखने वाले पत्थरों की तुलना में कम कीमती था इन परिणामों ने वहां मौझूद सभी लोगों को चौका दिया जब उसे ग्लास टाइप इंपीरियल जेड मिला तो सभी ने सोचा कि यह लड़का भाग्यशाली है लेकिन लगातार पांच टॉप ग्रेड जेड को एक साथ देखकर लोग समझ गए कि यह सिर्फ भाग्य नहीं हो सकता था यह लड़का जरूर एक असली पेशेवर है हाँ तुमने सही कहा पांच पत्थरों में से तीन आइस टाइप पत्थर मिलना अविश्वसनीय है वहां मौझूद सभी लोग हैरान थे आइस टाइप जैडाम नहीं था और एक दिन में तीन पत्थर मिलना एक अद्विती एगटना थी हे चोटे भाई यह मेरा बिजनेस कार्ड है आप मुझे कभी भी याद कर सकते हैं अरे भाई क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपके पास कौन सा रहस्य है कुछ लोगों का समूह उसके चारों और जमा हो गया और उत्सुकता से सभी अपना अपना परिचे देने लगे विपिन ने आइस टाइप जेड में से एक को सतर लाख रुपए में बेच दिया उस लड़की ने अपना नाम कार्ड देते हुए कहा ओफ कोर्स विपिन मुस्कुराया इसके बाद उसने अपने सभी जेड पत्थरों को पैक कराया और स्टोन गैंबलिंग स्टोर से बाहर निकल गया स्टोर से कुछ दूर जाने के बाद जब उसे कोई नहीं देख रहा था तो उसने उन सभी जेड पत्थरों को स्टोरेज मोती में रख लिया फिर उसने अपने फोन पर प्रभास का नंबर डायल किया और उससे पूछा कि क्या वह किसी जेड कारीगर को जानता है तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो विपिन प्रभास थोड़ा उत्सुक था हम... मैं अभी जेड बाजार में एक स्टोन गैंबलिंग स्टोर पर गया था वहां मुझे कुछ अच्छे जेड के टुकड़े मिल गए थे तो अब मैं उनसे कुछ अच्छी आभूशन बनवाना चाहता हूँ इस्टोन गैंबलिंग स्टोर वाह तुमने मुझे साथ में चलने के लिए क्यों नहीं बुलाया ऐसा लगता है कि तुम बहुत लकी हो प्रभास हंस पड़ा हाँ शायद मैं थोड़ा लगी था तुमने मुझे से पूछ कर सही काम किया मैं एक अच्छे कारिगर को जानता हूँ उसका काम वाकई अद्भुत है उसकी काम के बारे में कोई शिकायत नहीं है वह एक असली मास्टर शिल्पकार है मैं तुम्हें बाद में उससे मिलवाऊंगा ठीक है वैसे तुम्हें किस तरह का जेड मिला कुछ खास नहीं बस एक ग्लास टाइप इंपीरियल जेड विपिन ने सामान्य भाव से कहा वाट दाफ प्रभास ने अपना थूख गटका और कहा क्या तुम सच बोल रहे हो हाँ बड़े भाई मैं आपसे जूट क्यों बोलूंगा वह जेड का टुकडा काफी बड़ा है प्रभास अवाक रह गया उसके पास कहने के लिए कोई शब्द नहीं था वह केवल इतना सोच सकता था कि विपिन का भाग्य स्वर्ग धन्य था उसे पिछली बार एक सदियों पुराना एंटीक मास्टर पीज जेड बलड मोतियों का हार मिला था और अब उसे स्टोन गैंबलिंग स्टोर से एक ग्लास टाइप इंपीरियल जेड मिला है ठीक है विपिन क्योंकि अब तुम्हें एक बड़ा जेड मिला है तो क्या तुम इसमें से मेरे लिए भी कुछ बचा सकते हो देखो मैं बस अपने लिए एक छोटी सी अंगूठी बनवाना चाहता हूँ बस छोटी सी एक बार इसके बारे में सोचो इंपीरियल जेड की एक अंगूठी कितनी शानदार लगेगी चिंता मत करो मैं इसकी पूरी कीमत चुकाऊंगा ओके विपिन ने जवाब दिया ठीक है तो मैं जल्द ही उस कुशल मास्टर शिल्पकार से संपर्क करूँगा अगर उसे पता लगा कि तुम्हारे पास एक मास्टर पीस है तो वह चुप नहीं बैट पाएगा इसके बाद प्रभास ने कॉल कट कर दी कुछ समय बाद उसने फिर से फोन किया विपिन मैंने उससे मीटिंग फिक्स कर दी है वह कल सुबह आएगा और हमसे मिलेगा ठीक है थैंक्स बिग ब्रो विपिन ने कहा और कॉल कट कर दी अगली सुबह प्रभास विपिन को विला से लेने आया उसके बाद वे दोनों साथ में उस मास्टर शिल्पकार से मिलने निकले कुछ देर बाद वे एक कॉफी शॉप पहुँचे जहां मास्टर शिल्पकार पहले से ही बैठा हुआ था विपिन ने मास्टर शिल्पकार को देखा उसका उपनाम सिहाग था और पूरा नाम गौतम सिहाग था वह लगभग पचास वर्ष का था और किसी विद्वान की तरह दिखता था उसने विपिन पर अपनी एक अच्छी चाप छोड़ी थी ओ, मिस्टर प्रभास गौतम उट खड़ा हुआ और उसने प्रभास से हाथ मिलाया हाँ, और ये चोटे दोस्त जरूर लिटल ब्रो विपिन होना चाहिए उसने विपिन को देखा और उत्साह में उससे हाथ मिलाया हाथ मिलाने के बाद गौतम ने जल्दी से कहा छोटे दोस्त, जल्दी करो और मुझे दिखाओ विपिन ने बैक को जमीन पर रखा और उसकी जिप खोल दी जैसे ही बैक की जिप खुली गौतम की आँखें हैरानी से फैल गई उसने पूरी तरह से जेड पत्थरों पर ध्यान केंद्रित किया ओ, एम, जी छोटे दोस्त, तुम सच में भाग्यशाली हो जेड पत्थर का इतना बड़ा मास्टर पीस बाजार में कम से कम पचास करोड का होगा एक पल चुप रहने के बाद उसने आगे कहा यह तो बस मेरा अनुमान है इस तरह के उत्कृष्ट टुकडे कम मिलते हैं और इसलिए अधिक महंगे होते जा रहे हैं मैंने इतने लंबे समय से ऐसी उत्कृष्ट कृती नहीं देखी है उत्साह में बोलते बोलते गौतम ने खुद को जेट पत्थर को छूने से नहीं रोक पाया और उसे बड़े प्यार से सहलाने लगा मास्टर गौतम, मुझे आप पर भरोसा है विपिन ने सम्मान पूरवक जवाब दिया ठीक है, चिंता मत करो मैं निश्चित रूप से इस तरह के एक उत्कृष्ट टुकडे से सही उत्कृष्ट कृती बनाने के लिए हर संभव प्रयास करूँगा गौतम ने कहा ओ, वैसे छोटे दोस्त, तुम्हारा जेट पत्थर बहुत बड़ा है, इसलिए इसके बहुत सारे नायाब सामान बनाए जा सकते है क्या तुम्हारे दिमाग में कुछ आइडियाज हैं कि तुम इसके साथ किस तरह की एक्सेसरी बनवाना चाहते हो ब्रेसलेट, नेकलेस, अंगूठियां या जुमके या फिर तुम इसे किसी के लिए कस्टमाइज करवाना चाहते हो विपिन ने सोचा और जवाब दिया मैं इसे कस्टमाइज करवाना चाहता हूँ मुझे ब्रेसलेट, नेकलेस जैसी कुछ चीजें चाहिए या फिर एक पूरा सेट भी बनवाना चाहूँगा ओ, हाँ, बड़े भाई प्रभास भी अपने लिए एक अंगूठी बनवाना चाहते हैं यह सुनकर, प्रभास ने मुस्कुराते हुए कहा मास्टर गौतम, मैं तुम्हें अपनी फिंगर का साइज दे दूँगा गौतम ने सिर हिलाया और कहा ठीक है, मैं समझ गया वैसे छोटे दोस्त, तुम इसे किसके लिए कस्टमाइज करवाना चाहते हो क्या तुम्हारे पास उसकी कोई तस्वीर होगी सबसे सही एक्सेसरीज जिसके लिए बन रही है, उसका उपस्थिती होना जरूरी है लेकिन तुम्हारे लिए मैं तस्वीर से भी काम चला लूँगा विपिन ने अपने फोन की स्क्रीन आउन की और अहाना की एक तस्वीर दिखाई गौतम ने एक लंबी नज़र डालने के बाद सोच समझ कर सिर हिलाया मान लीजिए कि यह हो गया मैं इस चनौती को स्वीकार करता हूँ छोटे दोस्त मैं कुछ डिजाइन के साथ हाऊँगा और फिर इस पर आगे चर्चा करूँगा जहां तक जेड की बाद है तो तुम्हें इसे मुझे देना चाहिए फिर गौतम ने आगे कहा मेरे अनुमान से एकसेसरीज का एक सेट बनाने में ज्यादा समय नहीं लगेगा और एक सेट बनाने के बाद भी काफी जेड बच जाएगा उसके बाद तीनों ने काफी का ओरडर दिया और खुशी-खुशी बात करने लगे उनकी बातचीत के बीच में विपिन ने अचानक सोचा और कहा वैसे, मास्टर गौतम मेरी एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है क्या आप अलग से एक और ब्रेसलेट बना सकते हैं और इस मोती को उसके अंदर रख सकते हैं यह कहते हुए विपिन ने अपना दाहिना हाथ उठाया और शर्ट से ढकी हुई बाजू को उपर करते हुए मोतीयों के हार को दिखाया हाई मोतीयों के हार को देख गौतम ने अचानक ठंडी सांस ली यह क्या यह सदियों पुराना एंटीक जेट बलड मोती है वो हैरानी में उठ खड़ा हुआ उसके चेहरे पर अविश्वास छा गया था आप सही है यह सदियों पुराना एक एंटीक जेट बलड है मैं एक मोती निकाल कर उसे एक ब्रेसलेट में बदलना चाहता हूँ आपको क्या लगता है मास्टर गौतम विपिन ने पूछा मास्टर गौतम का दिमाग ब्लैंक हो चुका था उसे ना कुछ सुनाई दे रहा था और ना ही कुछ दिखाई दे रहा था उसकी चमकती हुई आँखें मोतीयों के हार पर अटकी हुई थी वह खुद को फिर से तयार करने से पहले थोड़ी देर के लिए रुका और आह भरी मुझे आज दो उतकृष्ट जेड पत्थरों को देखने की उम्मीद नहीं थी पहला ग्लास टाइप इंपीरियल जेड और दूसरा उससे भी नायाब सदियों पुराना जेड बलड मोती ये दोनों ही अमूल ये खजाने हैं जो सभी जेड प्रेमियों का सपना होता है उसने विपिन को ऐसे देखा जैसे वह किसी महान इंसान को देख रहा हो छोटे दोस्त सच में तुम कोई साधारन इंसान नहीं हो नहीं मास्टर गौतम आप मेरी कुछ ज्यादा ही तारीफ कर रहे हैं मेरी बस थोड़ी किस्मत अच्छी थी विपिन ने मुस्कुराते हुए कहा गौतम ने मोतियों के हार का मूल यांकन करते हुए मुस्कुराया और कहा छोटे दोस्त तुम इसमें से एक मोति क्यों निकालना चाहते हो इस हार में कुल बारह मोति हैं अगर एक भी निकला तो यह अधूरा रहेगा कोई बात नहीं विपिन ने जवाब दिया असल में रागव बत्रा अभी तक पकड़ा नहीं गया था उसने डियाईजी मिथलेश से आहाना के लिए कुछ पुलिस अधिकारियों की व्यवस्था करने के लिए कह दिया था लेकिन वे उसकी 2400 गंटे रक्षा नहीं कर सकते थे कभी ना कभी कोई चूक हो सकती थी इसलिए विपिन जेड बलड का एक मोती निकाल कर उसे आहाना की सुरक्षा के लिए देना चाहता था इन मोतियों में रक्षात्मक शक्तियों के साथ साथ आध्यात्मिक शुद्ध उर्जा भी थी जो अपने मालिक की रक्षा कर सकती थी इसके अलावा यह बुरी आत्माओं और दुष्ट बलाओं को भी दूर करती थी अगर पहनने वाले पर अचानक हमला होता तो यह रक्षा करने में भी सक्षम था ठीक है तो फिर मैं एक और ब्रेसलेट बना दूँगा और उसमें एक जेड मोती भी लगा दूँगा उन लोगों ने कुछ और देर बात चीत की इसके बाद गौतम अपने शहर लोटने के लिए तैयार हुआ और विदा होने के बाद विपिन और प्रभास कार की ओर चल दिये तब ही अचानक प्रभास के फोन की घंटी बजी हेलो प्रभास ने फोन उठाया अगले ही पल उसके चहरे का रंग उड़ गया विपिन ने फोन के दूसरे छोर पर किसी को रोते हुए सुना प्रभास भाई मैं बरबाद हो गया हूँ हवेली में किसी की मौत हो गई क्यों? क्या हुआ? भाई, मैंने आपको पहले भी हवेली के भूतिया होने के बारे में बताया था पहले मुझे विश्वास नहीं हुआ लेकिन कल रात कुछ ऐसी घटना घटी की हवेली में रहने वाले युवा जोड़े की मृत्यू हो गई उनकी मौत बेहद भयावा थी पती ने खुद को मारने से पहले पतनी पर लगभग दस बार वार किया था उसकी डेड बॉडी लहू लुहान थी और चारों और खून ही खून बिखरा पड़ा था, हे भगवान, वो बहुत ही भयानक दृश्य था अपने माथे को कसकर पकड़ते हुए प्रभास ने जवाब दिया क्या तुम्हें पूरा यकीन है कि यह सब किसी दुष्ट आत्मा की वजह से था ना कि कोई प्रिप्लांट मर्डर बेशक मैंने इसकी पूरी तहकीकात की मैं कल रात कुछ समय के लिए वही था और आधी रात को अजीब औ गरीब डरावनी आवाजें सुनी फिर मैंने एक भूत की छाया देखी जो सीधे मेरी तरफ बढ़ रही थी मैं लगभग मरने ही वाला था सौभाग्य से मैं तेजी से भाग गया वरना मेरा काम तमाम हो जाता मैंने इस भूत को भगाने के लिए एक तांत्रिक को बुलाया है क्या आप आना चाहते हैं प्रभास भाई यह प्रभास हिचकिचाया बड़े भाई चलो इसे देखने चलते हैं विपिन ने कहा विपिन को भूतों और आत्माओं में कुछ रुची थी अपनी बढ़ी हुई शक्तियों के साथ वह उन चीजों को देख सकता था जो आम लोग आम तोर पर नहीं देख सकते थे पिछले कुछ दिनों में विपिन ने कई बार भटकती हुई आत्माओं को देखा था जब वह रात में जादू टोना करता था लेकिन वे बुरी आत्माओं नहीं थी इसलिए विपिन ने भी उनसे कुछ नहीं कह वास्तव में अधिकांश आत्माओं आम तोर पर हानी रहित होती थी बुरी आत्माओं ही थी जो लोगों को परेशान और नुकसान पहुँचाती थी क्यों? विपिन? क्या तुम्हें इसमें भी दिल्चस्पी है? प्रभास ने हैरान आवाज में पूछा मुझे थोड़ी दिल्चस्पी है मैं इस बारे में काफी उत्सुक हूँ कि तांत्रिक भूतों को कैसे भगाता है विपिन ने जवाब दिया दरसल मुझे खुद भूत भगाने का कुछ अनुभव है प्रभास ने पलक जपकाते हुए विपिन की और देखा और कहा क्या? तुम इसके बारे में भी जानते हो? रुको, नहीं वैसे तुमने भूतों को भगाना कब सीखा? मैंने आपको बताया था कि मुझे पिछली बार पहाड से कुछ प्राचीन किताबें मिली थी उन पुस्तकों में से एक में भूत भगाने की बात भी दर्ज थी विपिन ने विश्वास के साथ कहा प्रभास का दिमाग ब्लैंक हो गया और वह उसे ऐसे देख रहा था जैसे भूत वहाँ भूतियां हवेली में नहीं बलकि उसके सामने खड़ा हो चलो चलते हैं बड़े भाई विपिन ने कार में बैठते हुए कहा ये लड़का बहुत अजीब है प्रभास ने उलजन में अपने सिर के पिछले हिस्से को खरोंचा फिर भाकार की ड्राइविंग सीट पर बैठ गया इसके बाद वे दोनों वहां से निकल गए फोन करने वाला व्यक्ति नाम मुन्ना था जो प्रभास का एक दूर का रिष्टेदार था मुन्ना घरों को फिर से बेच कर और किराय पर दे कर आजीवी का कमाता था और यह भूत वाली घटना उसी के नाम एक हवेली में हुई थी हवेली नूह जिले के नौर्थीस्ट में ग्रेट पीक माउंटेन के एक दूर दराज के क्षेत्र में स्थित थी यह भारतिय गणराज्य के समय से एक पश्चिमी शैली हवेली थी जिसमें एक लंबे इतिहास की अफवाहें थी हवेली खरीदने के बाद मुन्ना को काफी लंबे समय से कोई किरायदार नहीं मिला था इसलिए उसने छुट्टियों पर आये टूरिस्ट्स को हवेली किरायपर देने का फैसला किया 20 मिनट से अधिक समय तक गाड़ी चलाने के बाद वे ग्रेट पीक माउंटेन पहुँच गए पहाडी सड़क के बाद उन्होंने जल्द ही एक हवेली देखी जो पहाड के आधे रास्ते पर फैली हुई थी यह भारतिय शैली में बनी हवेली थी जो उत्तम दर्जे की क्लासी और आकरशक लग रही थी इसके समर्ध हितिहास के साथ यह थोड़ी पुरानी और प्रतिष्ठित भी लग रही थी हवेली के दोनों तरफ एक प्राकृतिक सुन्दरता का दर्श्य था एक नजर में यह एक अच्छी लोकेशन लग रही थी हालांकि विपिन की नजरों में जो दर्श्य आया वह बिलकुल विपरीत था यह स्पष्ट रूप से एक धूप वाला दिन था लेकिन हवेली का मुख्य गेट एक उदास छाया में डूबा हुआ था हवेली को अच्छे से देखने के बाद उसने इसके चारों और एक घनी और अशुब भूतियां आभा का पता लगाया ऐसा लगता है कि कोई भूत है विपिन ने खुद से कहा जैसे ही उनकी कार हवेली के सामने पहुची उन्होंने एक कार देखी जो पहले से ही वहाँ पर रुकी हुई थी गाड़ी के बगल में दो इंसानी परचाईयां खड़ी थी उनमें से एक सूट पहने थोड़ा मोटा अधेड उम्र का आदमी था जबकि दूसरा तांतरिक बाबा था तांतरिक बाबा दुबला पतला था और उसने आठ त्रिग्राम प्रतीक के छपे वस्त्र पहने हुए थे उसने सिर पर एक काले रंग का कपड़ा बांधा हुआ था जो उसके राश्यमुनी जैसे रूप को प्रदर्शित कर रहा था उसका व्यवहार महान पवित्रता वाले व्यक्ती जैसा था जैसे ही गाड़ी रुकी अधेड उम्र का आदमी उनके पास आया और कहा भाई प्रभास अच्छा हुआ आप आगए और ये चोटे दोस्त कौन मेरा नाम विपिन है विपिन गाड़ी से बाहर निकला और उस आदमी से हाथ मिलाया मुन्ना तुम्हें यह तांतरिक बाबा कहां से मिला क्या उस पर विश्वास किया जा सकता है प्रभासकार से उतरते हुए तांतरिक बाबा की ओर देखने लगा हाँ उस पर विश्वास किया जा सकता है उसने मुझे हवा से कुछ निकाल कर दिखाया था सच में काश आप उस चमतकार को देख पाते वह एक चमतकारी बाबा है मुन्ना तांतरिक बाबा से पूरी तरह प्रभावित था और हाँ प्रभास भाई वह अरावली परवत शरंखला से है आप जानते हैं कि अरावली परवत शरंखला के बाबा कितने प्रसिद्ध है ओ अरावली परवत शरंखला प्रभास के चेहरे की अभिव्यक्ती थोड़ी अधिक सम्मान में बदल गई मेरा नाम प्रभास है, मैं आपको क्या कहकर बुला सकता हूँ बाबा प्रभास ने तेजी से आगे बढ़ते हुए गर्म जोशी से कहा मैं मुकुंद बाबा, भोले बाबा का एक भग तनुयाई हूँ तांतरिक बाबा ने अपनी लंबी दाढ़ी को छूते हुए उदासीनता से जवाब दिया मुकुंद बाबा, आप से मिलना मेरे लिए सौभाग्य की बात है प्रभास ने जुकते हुए उसे सम्मान दिया तांतरिक बाबा ने थोड़ा सिर हिलाया और जवाब दिया ठीक है बालक, मेरे अंदर जाने का समय आ गया है चिंता मत करो, चाहे वह किसी भी प्रकार का भूत हो, स्त्री या पुरुष भूत दुनिया में नफरत से पैदा हुई आत्मा या मौत के बाद नफरत बनाए रखने वाला प्रेत वो सभी मेरे हाथों से विनाश का शिकार होंगे ये कहने के बाद उसने अपनी लंबी बाहें उठाई और हवेली की और बढ़ गया विपिन और बाकी लोग भी उसका अनुसरन करने लगे तभी तांत्रिक बाबा ने मुड़कर कहा तुम लोगों को मेरे साथ नहीं आना चाहिए आत्माओं से लड़ना एक खतरनाक काम है अगर तुम लोगों को भूतों ने वश में कर लिया तो बहुत बड़ी गड़बड हो जाएगी यह सुनकर मुन्ना काम गया और आगे बढ़ने में असमर्थ होकर अपनी जगह पर रुख गया फिर फिर मैं यहीं रहूंगा उसका शरीर डर से काम ने लगा था प्रभास ने मुन्ना को आँखें घुमाते हुए देखा और डांटा मुन्ना डरना बंद करो तुम इतना क्यों काम रहे हो भाई मुझे डर लग रहा है आपको पता नहीं है कि कल रात कितनी भयानक थी मैं लगभग मरने ही वाला था मुन्ना ने डर से कामपते हुए कहा डर की वजह से उसके दांत भी किट-किटाने लगे थे इस बीच विपिन ने कहा कोई बात नहीं तांतरिक बाबा दरसल मुझे भी भूत भगाने में दिल्चस्पी है मैंने खुद थोड़ा सीखा है इसलिए मैं देखना चाहता हूँ तांतरिक बाबा ने उसकी ओर देखा और उसका उपहास उड़ाते हुए कहा लड़के, क्या तुम मुझे मूर्ख बना रहे हो तुम अभी एक मंद बुद्धी हो और तुम्हें क्या लगता है कि भूत भगाना कोई बच्चों का खेल है मुझे लगता है कि तुमने इंटरनेट पर कोई उल्जलूल भूत भगाने वाली कहानी पढ़ली होगी और अब तुम खुद को भूत भगाने वाला कोई विशेशज्य समझ रहे हो तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम इन भूत प्रेतों के लफड़े में ना पड़ो तांतरिक बाबा की बात सुनकर भी विपिन पर कोई फर्क नहीं पड़ा और उसने जवाब दिया कम से कम, मैं आपको तो भूत भगाते हुए देख सकता हूँ, है ना ये बोलते हुए उसकी आँखें तांतरिक बाबा पर गड़ी हुई थी विपिन ने जब तांतरिक बाबा की उपर से नीचे तक जाच की तो उसने तांतरिक बाबा के शरीर से निकलने वाली शुद्ध उर्जा को महसूस किया जिसका मतलब था कि वह कोई ठग या फ्रॉड बाबा नहीं था हालांकि उसके शरीर से निकलने वाली शुद्ध उर्जा बहुत कमजोर थी इसका मतलब यह था कि बाबा की शक्तियों का आधार बेहत कमजोर था शायद वह ज्यान चक्र के शुरुवाती चरण में था दूसरे शब्दों में कहें तो तांत्रिक बाबा की तुलना में विपिन अधिक काबिलियत रखता था मनिपूर चक्र के मध्य चरण में प्रवेश करने के बाद से विपिन आत्मिक पत्थरों से आध्यात्मिक उर्जा को अवशोशित कर रहा था उसकी शक्तियों का स्तर दिन प्रती दिन बढ़ता जा रहा था और वह जल्द ही मनिपूर चक्र के अंतिम चरण में भी प्रवेश कर लेगा इसलिए भले ही विपिन तांत्रिक बाबा की शक्तियों का पता लगा सकता था लेकिन तांत्रिक बाबा उसकी शक्तियों का पता नहीं लगा सकता था तांत्रिक बाबा के लिए विपिन एक साधारण व्यक्ती से ज्यादा कुछ नहीं था तांत्रिक बाबा की भौहे थोड़ी सिकुड गई और उसने मजबूरी में सिर हिलाते हुए कहा ठीक है ठीक है मैं जो कुछ भी कहूंगा वह वैसे भी तुम्हारे दिमाग में नहीं गुसने वाला लेकिन याद रखना तुम्हें हर वक्त सावधान रहना होगा और मेरे पीछे ही रहना गलती से भी इधर उधर भटक मत जाना ये कहने के बाद उसने मुड़कर हवेली का मुख्य दर्वाजा खोल दिया बड़े भाई चलो विपिन ने तांत्रिक बाबा के पीछे पीछे हवेली में प्रवेश किया मुन्ना अब भागने की सोचना भी मत मर्द बनोना की सिरदर्द प्रभास ने मुन्ना को घसीटते हुए हवेली में ले गया नहीं नहीं भाई मुझे डर लग रहा है मुन्ना ने दर्वाजे को कसकर पकड़ लिया और उसका चहरा आंसूं से भर गया यार तुम तो सच में बहुत बड़े डरपोक हो प्रभास ने अपनी पकड़ डीली की और अंदर चला गया अरे भाई मत जाओ मुझे अकेला मत छोड़िये मुन्ना फिर से घबराने लगा उसने अपनी बाई और देखा फिर अपनी दाहिनी और इसके बाद वह अपने दांत कसकर उनके पीछे भागा हवेली के मुख्य दर्वाजे से गुजरने के बाद उन्होंने एक विशाल हॉल में प्रवेश किया जहां खिड़कियों से आती हलकी रोशनी के अलावा गहरा अंधेरा चाया हुआ था ये नजारा उस डरावने माहौल को और भी ज्यादा डरावना बना रहा था तांतरिक बाबा ने अपनी कमर से पीले रंग की थैली से एक भूवय ज्यानिक दिशा निर्देश यंत्र निकाला और आगे बढ़ते हुए उसे अपने हाथों में ले लिया ये एक तरह का अजीबो गरीब कमपास था जिसमें एक सुई उनमत रूप से लगातार घूम रही थी शायद यह तांतरिक बाबा का भूत की लोकेशन बताने वाला यंत्र था उसे देखने के बाद, तांतरिक बाबा की भौहें सिकुडने लगी यहां भूतिया उपस्तिती मजबूत है यह साबित करता है कि यह जगह वास्तव में परेत वाधित है इसके अलावा यह कोई साधारन भूत नहीं है इसके अंदर भारी मात्रा में आक्रोश और नफरत भरी हुई है तांतरिक बाबा की असाधारन भूत वाली बात सुनकर मुन्ना डर से थर-थर कांपने लगा था हौल के बाद सीडियों से होते हुए वे लोग उपर पहुँचे जहां उन्होंने पूरी फर्ष पर खून बिखरा देखा यह एक दिल दहला देने वाला दृश्य था पूरे कॉरिडोर और दीवारों पर खून के धब्बे छपे हुए थे कॉरिडोर के बाद वे उस कमरे में पहुँचे जहां मरडर हुआ था अचानक तांतरिक बाबा के भूत की लोकेशन बताने वाले यंतर की सुईयां तेजी से घूमने लगी और एक दिशा की ओर इशारा करते हुए रुकी सुई जिस दिशा की ओर इशारा कर रही थी उस दिशा में चलते हुए तांतरिक बाबा एक खिड़की के पास पहुँचा और उस खिड़की पर लगे हुए सफेद परदे नीचे गिरा दिये भूत वहां है खिड़की से बाहर की ओर एक बंजर जंगल दिख रहा था उस दिशा में इशारा करते हुए तांतरिक बाबा ने भूत की लोकेशन बताई अभी दिन का समय है धर्ती और स्वर्गी य शुद्ध उर्जा का वर्चस्व अधिक है इस प्रकार के भूत प्रकाश में शान्त हो जाते हैं और जहां काली उर्जा और अंधेरा हो वहां जाकर छिप जाते हैं तांतरिक बाबा ने कहा विपिन खिड़की के पास आया और पलक जपका कर उस क्षेत्र को ध्यान से देखा घने कोहरे से जंगल ढखा हुआ था जिससे एक अंधेरी भयानक आभा पैदा हो रही थी बाबा देखो वहां एक कुआ है विपिन ने जंगल की दिशा में इशारा करते हुए कहा अरे हाँ भूत वहीं होना चाहिए यह कहने के बाद तांतरिक बाबा मोड़ा जंगली जंगल में जमीन सूखी पत्तियों से भरी हुई थी जबकि जाडियों के बीच में एक पुराने जमाने का कुआ बना हुआ था यह द्रिश्य डरावनी भूतियां फिल्मों के सीन से मिलता जुलता लग रहा था तांतरिक बाबा के कदम भी धीमे हो गए और उसके चेहरे की अभिव्यक्ति कठोर और ध्यान कुएं पर केंद्रित हो गया कुछ देर बाद विचारों उस पुराने कुएं के पास पहुँचे भूवैज्यानिक कमपास की सुईयां अचानक कुएं की ओर इशारा करने से पहले धीरे से हिली वो भूत यहीं है सब लोग पीछे हट जाओ तांतरिक बाबा ने अपने भूवैज्यानिक दिशा निर्देश यंत्र को दूर रखा और अपनी कमर में बंधी थैली खोली उसने दो लाल चमडी वाले लोकी जैसे मटकों को निकाला और अपनी कमर में चारों और लपेट लिया फिर उसने एक मुठी भर कर पीले तावीज निकाले और धीरे धीरे पुराने कुएं की ओर चला गया एक बार जब वह कुएं के किनारे पर पहुँच गया तो उसने एक पीले रंग का तावीज पकड़ा और कुछ मंत्र बढ़ बढ़ाने लगा फिर उसने अपने हाथ की मुठी में फूंक मारी तभी अचानक पीले रंग का तावीज आग की लपटों में गिर गया इसके तुरंत बाद उसने जलते हुए तावीज को कुएं में फेंक दिया अगले ही पल कुएं से एक दिल दहला देने वाली उची आवाज में चिलाहट उठी जो पूरे जंगल में गूंजने लगी फिर कुएं से काले कोहरे का एक जोंका निकला और सीधे तांतरिक बाबा की ओर बढ़ा जैसे जैसे काला कोहरा आगे बढ़ रहा था उसके अंदर से एक धुंदली सफेद परचाई बाहर निकलती हुई दिखाई देने लगी वह परचाई एक सफेद पोशाक पहनी महिला चुडैल के रूप में बदल गई जिसके घने लंबे काले बाल हवा में रित्य करते हुए उसके अधिकांश घा तक पीले चहरे को ढख रहे थे उनके बीच से केवल एक जोड़ी भयानक रक्त की तरह लाल पुतलिया नजर आ रही थी वह एक तेज भयानक आवाज में चिलाई जो पूरे जंगल में गूंजते हुए उन चारों के कानों के परदों को फाड़ने लगी अचानक बंजर जंगल में भयानक चींखों के साथ तेज काली हवाएं चलने लगी तभी उस चुडैल ने अपने उल्टे नुकीले पंजों की मदद से तांतरिक बाबा की छाती पर वार किया चुडैल के भयानक और आक्रामक रूप को देख मुन्ना ने लगभग अपनी पेंट गीली कर ली और वह भाग कर एक पेड़ के पीछे छिप गया जब उसने चुडैल को तांतरिक बाबा पर हमला करते देखा तो उसकी आँखों की पुतलियां उल्टी हो गई और वह बेहोश होकर धड़ाम से नीचे गिर गया धिकार है डरपोक इनसान प्रभास ने उसे कोशते हुए अपने दिल में कहा चुडैल को अपने उपर हमला करते देख तांतरिक बाबा के चेहरे की अभी व्यक्ति बदल गई और वह जोर से हंसा तुम्हारा दुर्भाग गया जो तुमने मेरे उपर हमला किया चुडैल अब तु मरने के लिए तयार हो जा इम भीम भवस सुहा कुछ मंतरों को बढ़बढाते हुए उसने एक पीले रंग के तावीज को हिलाते हुए फटकारा अचानक पीले रंग का तावीज आग की लपटों में गिर गया इसके तुरंथ बाद तांतरिक बाबा ने आग की लपटों में जलते हुए तावीज को चुडैल के उपर भेंग दिया चुडैल की आकरती एक सेकंड के लिए सुस्त हो गई और उसने जोर से चिलाया इम भीम भवज सुहा इम भीम भवज सुहा तांतरिक बाबा ने लगातार कई पीले रंग के आग में जलते हुए तावीजों को चुडैल के उपर भेंगा जलते हुए तावीजों की वज़से चुडैल और भी जोर से चिलाने लगी लेकिन वह जलकर भस्म होने की बजाए और भी क्रोधित और उग्र होती जा रही थी अरे तू तो बहुत सक्त चमडी की है अभी भी जलकर भस्म नहीं हुई तांतरिक बाबा हैरान रह गया वह खुद को चुडैल को गाली देने से रोक नहीं सका आम तौर पर भूत उसके द्वारा फेंके गए ताबीजों की मदद से जलकर भस्म हो जाते थे लेकिन यह चुडैल भस्म होने की बजाए उल्टा तांतरिक बाबा को मारने पर उतारू थी चुडैल तेरी इतनी हिम्मत जो तूने मेरे उपर हमला किया तांतरिक बाबा ने मुह से खून थुकते हुए कहा चुडैल ने उसे एक जोड़दार लात मारी थी और वह अब थोड़ा घबराने लगा था उसने तुरंत हलके से खांसते हुए अपनी कमर में लटक रहे लोकी जैसे मटके का धकन खोला और चुडैल पर कुछ पानी छिड़का चुडैल अब गंगा जल के शुद्ध पानी का मज़ा चख और इसके साथ काले कुटे के खून का भी मज़ा चख तांतरिक बाबा ने दूसरे लोकी जैसे मटके का धकन खोला और चुडैल पर गहरा लाल खून छिड़का इन दोनों शुद्ध गंगा जल और काले कुटे के खून का आत्माओं और भूतों पर कुछ निरोधक प्रभाव पड़ता था फिर तांतरिक बाबा ने अपनी पीठ में बंधी आड़ू की लकड़ी की तलवार निकाली और उसकी एक हथेली को काट दिया अपनी आड़ू की लकड़ी की तलवार को खून से सना कर उसने चुडैल पर वार किया इसके बाद तांत्रिक बाबा और चुडैल के बीच भयंग कर मुकाबला शुरू हो गया विपिन ने बूढ़े तांत्रिक के कोशल पर सावधानी से नजर बनाई हुई थी भले ही उसकी शक्तियों का अस्तर तांत्रिक बाबा से ज्यादा था लेकिन जब भूत भगाने की बात आती थी तो तांत्रिक बाबा एक पेशेवर खिलाडी था उनके बीच की लड़ाई कुछ समय के लिए चली अंत में अपनी तलवार से वार करते हुए तांत्रिक बाबा ने बढ़त बना ली आह चुडैल के मुह से एक दैनिये चिलाहट निकली उस माधा चुडैल को तलवार के वार से बहुत नुकसान पहुचा था उसकी आकरिती अचानक धुंदली हो गई और एक काले कोहरे में बदल कर कुएं की तरफ भागने लगी ओ, क्या तु मेरे हाथों से बचकर भागना चाहती है अपनी आडू की लकडी की तलवार से चुडैल का पीछा करते हुए तांत्रिक बाबा ने गर्जना की तभी कुएं से भयानक आवाजें आने लगी देखते ही देखते, अंगिनत आत्माएं और भूत कुएं से बाहर निकलने लगे तांत्रिक बाबा अपनी जगह पर किसी मूर्तिकला की तरह जम गया उसकी आँखें पलक जपकना भी भूल गई कुएं से काला कोहरा बाहर निकलता और किसी आत्मा या भूत का रूप ले लेता और हवा में गोल घूमते हुए अपने पैरों के पंजों के नुकिले नाखुनों को बाहर निकाल कर उसकी और बढ़ने लगते उसे किसी से निपटने में कोई समस्या नहीं थी लेकिन इतने सारे भूतों के साथ वह उन सभी से कैसे लड़ सकता था उसके बगल में खड़ा प्रभास भी थोड़ा कापने लगा था क्योंकि उसे एहसास हो गया कि चीजें बदतर हो गई है मुकंद बाबा, अब हम क्या करें? हमें क्या करना चाहिए? भागना चाहिए तांतरिक बाबा ने जोर से चिलाया क्योंकि वह तेजी से मुड़ कर भागने लगा था इसी तरह प्रभास भी मुन्ना को जमीन से उठा कर हवेली की और भागा जैसे ही वे दोनों भागे, उन्होंने अचानक महसूस किया कि कुछ गड़बढ है उन्होंने देखा कि विपिन अपनी जगह पर स्थिर खड़ा था और सभी भूत और आत्माएं, मधुमक्खियों के जुंड की तरह उसकी और बढ़ रही थी यह देखकर परभास डर गया, विपिन जल्दी करो और भागो तांत्रिक बाबा ने परभास का हाथ पकड़ा और कहा तुम यहां क्यों रुक रहे हो, जल्दी करो और भागो उसका चेहरा भाय से पीला पड़ चुका था उसने देखा कि विपिन खत्रे में है और बिना कुछ किये वह विपिन को मरने नहीं देना चाहता था लेकिन अगर उसने विपिन को बचाने की कोशिश की तो वह खुद भी जल्दी एक भूत बन जाता यह मूर्ख लड़का खुद तो मरेगा ही साथ ही मुझे भी मरवाएगा तांतरिक बाबा अपने मन में विपिन को कोश रहा था हालांकि एक शनिक संगर्श के बाद उसने अपनी आड़ू की लकडी की तलवार उठाई और विपिन को बचाने के लिए वापस भूत प्रेतों की भीड में कूदने के लिए तयार हो गया विपिन क्रोधित आत्माओं की भीड के सामने स्थिर खड़ा था उसका चेहरा भावहीन था नजरे उदासीन थी और होटों पर एक रहस सिमय मुस्कान थी जाहिर था कि उसने पहले ही इस तरह की नौबत आने की उम्मीद कर ली थी उसके इस निडर अंदाज ने एक पल के लिए उन भूत प्रेतों को सोचने पर मजबूर कर दिया लेकिन अगले ही पल उनकी भीड ने आगे बढ़ते हुए चिलाना और जंगली जानवरों की तरह गुर्राना चालू कर दिया भूत प्रेतों की भीड को इतना उग्र और क्रोधित देख तांत्रिक बाबा का पूरा शरीर हिल गया और वह चिलाया नहीं इतनी सारी क्रोधित आत्माओं के बीच फंसने पर एक और मासूम जान अनसुलजी नफरत का शिकार होकर दुनिया छोड़ देगी इससे बुरा उस बच्चे के साथ और क्या हो सकता था आह तांत्रिक बाबा ने उसके लिए बुरा महसूस करते हुए एक लंबी आह भरी उसने विपिन को आत्माओं की भीड के बीच फंसा देख उसके बचने की उम्मीद छोड़ दी थी तभी विपिन की दाहिनी भौह का एक कोना हिला और जैसे ही आत्माओं की क्रोधित भीड उसके पास पहुँची उसने धीरे धीरे एक उंगली उठाई जैसे वह हलके से स्केच कर रहा हो और फिर हवा में टैप किया अचानक उसकी उंगलियों पर प्रकाश की एक किरन चमक उठी और पूरा जंगल उस तेज रोशनी से भर गया उसकी उंगलियों के हिलते ही आसमान में काले बादल छा गए और बिजलियों की भयानक गड़गडा हट के साथ तेज आंधियां चलने लगी इस दिल दहलाने वाले नजारे को देख क्रोधित भूतों की भीड एक पल के लिए रुख गई जैसे उन्होंने अभी अभी दुनिया की सबसे भयानक चीज देखी हो ऐसा लग रहा था कि वे दहशत में हैं फिर वे गुसे में मुड़ गए और कुएं की दिशा में भागने लगे लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी बिजली के लगातार गिरने और एक के बाद एक धमाके के साथ उन सभी क्रोधित भूतों में से प्रत्येग भूत प्रेत आतिश बाजी के पटाकों की तरह फटने लगे ये द्रिश्य काफी शानदार था एक पल में सभी क्रोधित भूतों की भीड का सफाया हो गया केवल एक मात्र सफेद पोशाक वाली चुडैल भूत हवा में भावहीन रूप से उड़ रही थी चुडैल की आँखें हैरानी से भटी हुई थी शायद उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि ऐसा भी कुछ हो सकता था थोड़ी दूरी पर तांतरिक बाबा, प्रभास और मुन्ना जो कुछ देर पहले होश में आया था सभी अपने चहरे पर एक ही मूर्खता पून भाव के साथ खड़े थे एक पल में बंजर जंगल रीड की हड़ी को ठंडा करने वाली घातक खामोशी में डूप गया फिर इसी खामोशी में एक थपड़ की तीखी आवाज सुनाई दी ये तांतरिक बाबा था जिसने खुद को चहरे पर थपड़ मारा था आह दर्द हो रहा है मैं सपना नहीं देख रहा हूँ इस एहसास के साथ उसने अपने सामने खड़े छोटे लड़के को देखा जो उसे किसी महान गुरू की तरह लग रहा था ये कला का एक मास्टर था एक वास्तविक विशेशज अचानक तांतरिक बाबा के पैर लड़कडाने लगे इतना की वह लगभग घुटने टेकने की कगार पर आ गया जब उसने सोचा की कैसे उसने एक सच्चे विशेशज के सामने खुद के बारे में डींग, मारी थी और विपिन को भूत भगाने के बारे में कुछ नहीं जानने के बारे में चिड़ाया था तो उसे खुद को दफनाने के लिए जमीन के अंदर एक छेद खोदने जैसा महसूस हो रहा था शर्मनाक, ये बहुत शर्मनाक था अब उसके विचारों में उथल पुथल मचने लगी थी आखिर उसकी उपलब्धियां विपिन जैसे श्रेष्ट व्यक्ति के मुकाबले में क्या थी अपने परिपक्व बुढ़ापे के बावजूद उसकी उपलब्धियों और शक्तियों का स्तर एक बच्चे की तुलना में कुछ नहीं था उसका दिल इतना दर्द कर रहा था कि उसके आंसू भी बगावत पर उतर आये थे उसके बगल में खड़े परभास का दिमाग भी ब्लैंक हो चुका था उसने केवल विपिन को कहते हुए सुना था कि वह भूत भगाने के बारे में थोड़ा जानता है लेकिन अब जब परभास ने इसे अपनी आँखों से देखा तो उसने खुद से सवाल करना शुरू कर दिया कि इसका कौन सा हिस्सा एक नौसिखिया के काम से मिलता जुलता है एक वार के साथ उसने अनेकों भूतों को तुरंत खत्म कर दिया वह निर्विवाद रूप से प्रबल था मुकंद बाबा क्या आपको भी लगता है कि वह एक निपुण गुरू है परभास ने भावनात्मक रूप से अपनी जांगों पर थपड मारा और पूछा दूसरी ओर सफेद पोशाक पहनी चुडैल ने फिर से भागने के लिए तैयार हो जाने के संकेत दिये और एक तेज भयानक आवाज में चिलाने लगी इसके बारे में मत सोचो विपिन ने भावहीन चेहरे के साथ अपना दाहिना हाथ उठाया और एक आध्यात्मिक रौशनी से चमकता हुआ ताबीज निकाला जिसकी मदद से उसने चुडैल को एक जोरदार थपड मारा थपड के वार से चुडैल फटकर राख में बदल गई वहां केवल एक हलकी सी बिजली की चमक बची चुडैल ने एक आखिरी बार दर्दनाक चीख मारी और उसके बाद उसका हमेशा के लिए वजूद गायब हो गया तांत्रिक बाबा ने विपिन की चाल को देखा और भ्रम में जम गया उसने सम्मान में विलाब किया इतना शक्तिशाली ताबीज सच में वह एक महान गुरु कहलाने लायक है विपिन पुराने कुएं के पास गया और उसमें एक नज़र डाली आत्माओं और भूत प्रेतों की वजह से कुएं अंदर से देखने पर एक भयानक काली अंधेरी आभा प्रकट कर रहा था हालांकि अच्छे से स्कैन करने के बाद उसने पुष्टी की की कोई भूत नहीं बचा था इसके बाद वह वापस उन तीनों के पास आया और कहा अब सब ठीक है यार विपिन तुम तो बहुत शक्तिशाली हो तुम किसी महान तेजस्वी से कम नहीं हो प्रभास खुश होते हुए आगे बढ़ा और थमसब किया वह एक ही समय पर उत्साहित और गौरवानवित महसूस कर रहा था भलेवे दोनों सगे भाई नहीं थे लेकिन प्रभास उसे अपने सगे छोटे भाई से कम नहीं मानता था फिर भी गहराई में वह अभी भी अविश्वास में था वह विपिन को कुछ समय से जानता था इतने समय तक उसे केवल यह पता था कि विपिन के पास चमतकारी उपचार करने वाले हाथों की एक जोड़ी थी फिर भी उसने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि विपिन एक तांतरिक बाबा की तुलना में भूत भगाने में और भी अधिक निपुण होगा यह निश्चित रूप से कुछ ऐसा नहीं था जो एक आम व्यक्ति कर सकता था वह एक अमर व्यक्ति की तरह था एक सच्चा महान गुरू विपिन के साथ जुडने के लिए प्रभास को इससे ज्यादा सम्मानित नहीं किया जा सकता था उसे छोटे भाई के रूप में एक नायाब हीरा मिला था जो दूसरों को भीख मांगने पर भी नहीं मिल सकता था अचानक उसे एहसास हुआ कि विपिन के पास भूद भगाने में निपुणता चमतकारी दवा बनाना मेडिकल इलाज में पारंगत होना और जेडबल्ड मोती और ग्लास टाइप इंपीरियल जेड जैसे मास्टर पीस मिलना ये सब किस्मत या भागय का खेल तो नहीं था इसके पीछे और भी कोई गहरा राज्य था ये समझ आते ही वह हैरानी से लगभग उछल पड़ा प्रभास की चापलूसी भरी प्रशंसा पर विपिन केवल मुस्कुराया सच माने तो उन लोगों को कभी समझ नहीं आएगा कि विपिन ने अभी क्या किया था भूतों ने भी अपनी प्राप्ति को प्राथमिक्ता दी उनकी प्राप्ति जितनी अधिक होगी भूत उतना ही खतरनाक और शक्तिशाली होगा जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें नियंतरित करना मुश्किल होगा और उन्हें खत्म करना नामुम्किन होगा भूतों की भीड जिसे उसने अभी अभी खत्म किया था उनकी प्राप्ति का स्तर बहुत कम था केवल सफेद पोशाक पहनी चुडैल की प्राप्ती ओसत से थोड़ी उपर थी इस तरह उसने सभी भूतों का सफाया केवल एक साधारन बिजली प्रकट करने वाले जादू से कर दिया था सीनियर तांत्रिक बाबा एक शर्मनाक चेहरे के साथ आगे बढ़ा और अपने एक हाथ को अपने सीने के सामने दूसरे हाथ में लपेट कर प्रणाम किया सीनियर कृपया मुझे मेरे सभी गलत कामों के लिए माफ कर दें मैं अपने अपर्याप्त कॉशल के प्रदर्शन के लिए माफी मांघता हूँ कोई बात नहीं, विपिन ने हाथ हिलाते हुए कहा, कुछ देर रुकने के बाद उसने मुस्कुराया और बोला, ओ, हाँ, प्लीज मुझे सीनियर मत कहो, ये सुनकर बहुत अजीब लगता है जैसे मैं भरी जवानी में बूढ़ा हो गया हूँ, ये सुनकर तांतरिक बाबा का चहरा इतना कस गया कि वह लगभग एक कडवे लौकी की तरह जुर्यों वाला हो गया, विपिन केवल 18 वर्ष का था और वह 50 साल से अधिक उम्र का था, विपिन से लगभग 40 साल बड़ा, फिर भी उसकी उपलब्धी अभी भी तुलनात्मक रूप से दैनिये थी